ऑल राइट गाइस, स्वागत है आप सभी का। एंड आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग सबसे पहले शुरुआत करेंगे चैंपियंस की अपडेट के साथ में। तो दोस्तों रिसेंटली डायरेक्ट साल 2024 की अपनी जो फर्स्ट अपडेट है वो हम लोगों के साथ में शेयर करते हैं, जो कि जिस तरह की फिजिक इस अपडेट के अंदर हम लोगों को डायरेक्ट की नजर आ रही है ना, तो इसके बाद से ही काफी मतलब आप में से काफी सारे लोग इस वाले फोटो को मेरे साथ शेयर करते हैं इंस्टाग्राम के ऊपर और काफी सारे सवाल पूछते हैं कि क्या वाकई में अब इतनी अच्छी फिजिक होने के बाद में Derek lunsford compete करेंगे Arnold classic 2024 में। तो सबसे पहले दोस्तों अगर हम लोग Derek lunsford की हिस्ट्री देखें तो लगभग 2021 से इन्होंने मिस्टर ओलंपिया के अलावा किसी भी और प्रो शो में कम्पीट नहीं किया, क्योंकि जब इन्होंने 2021 में 212 मिस्टर ओलंपिया का जो टाइटल था वो अपने नाम किया, इसके बाद से ये अपनी एंटायर लाइफ के लिए मिस्टर ओलंपिया की किसी भी कैटेगरी के अंदर कम्पीट करने के लिए क्वालिफाई हो गए। तो सबसे पहले तो गाइस यही एक रीजन हो गया कि Derek lunsford जब तक टॉप पर काबिज हैं उनको किसी भी और प्रो शो में कम्पीट करने की जरूरत नहीं है। बट इसके अलावा दोस्तों एक और रीजन है कम्पीट ना करने का, और वो ये है कि डेरेक इस समय करंट ओलंपिया चैंपियन तो है ही, तो इस समय इनके सामने जो सबसे बड़ी चुनौती है ना वो 2024 में अपना जो टाइटल है ना उसको वापस से डिफीट करने की है, ना कि Arnold classic के टाइटल को विन करना, जिसको कि अगर Derek lunsford चाहें तो काफी आसानी से जीत सकते हैं। क्योंकि भाई हम सभी लोग भी जानते हैं कि इस समय डेरेक की फिजिक का जो स्टैंडर्ड है ना वो जजेस को सबसे ज्यादा पसंद आता है। तो फिलहाल दोस्तों हमारी बातों से भी चालाक हैं डेरेक और उनके कोच हैनी रमबॉट, जो कि अच्छे से जानते हैं कि Arnold में कम्पीट करना डेरेक के लिए एक सही डिसीजन नहीं होगा। इसके बाद में देखा जाता है दोस्तों कि डेरेक की साइड से मोस्ट मस्कुलर वाले पोस्ट का अपडेट आने के बाद में अपने एक और last year champion Hadi Choopan अपना करंट अपडेट हम लोगों के साथ में शेयर करते हैं मोस्ट मस्कुलर वाले पोस्ट को अपनी स्टाइल में हिट करते हुए। सो देखा जाए दोस्तों कि अगर ये वाकई में Hadi Choopan का करंट अपडेट है तो ये वाकई में एक काबिल तारीफ की बात है, जो कि पहली नजर में देखने से तो ये वाला अपडेट पीक वीक का लगता है, बट हम सभी लोग जानते हैं गाइस कि करंटली Hadi Choopan Arnold ओहियो से 9 वीक्स आउट हैं, बट अभी से ही इतनी अच्छी कंडीशनिंग वाली फिजिक आप लोग देखिए इनकी चेस्ट के ऊपर जो फाइबर्स है ना उसकी एक एक लकीर आपको आसानी से नजर आ जाएगी और शोल्डर्स भी एकदम कट डाउन है, आई I mean mean, काफ़ी ज़्यादा श्रेडेड है with fibres, with conditioning and with shape. तो दोस्तों Hadi Choopan के इस करंट अपडेट को देखने के बाद में, जो कि वास्तव में अगर इनका रीसेंट अपडेट हुआ तो यकीन मानिए Hadi Choopan आसानी से विन कर जाएंगे आने वाले दोनों Arnold classic को। बाकी गाइस इस समय जो इंस्टाग्राम के ऊपर Hadi Choopan and Derek lunsford के जो करंट फिजिक अपडेट है उनकी काफ़ी सारी फोटोज जो इंस्टाग्राम के ऊपर वायरल हैं, उनको लेकर मैं बोलना चाहूंगा कि फिलहाल दोस्तों मेरे अकॉर्डिंग Hadi Choopan और Derek lunsford का कोई भी कंपैरिजन नहीं हो सकता अच्छे से, क्योंकि भाई इस समय एक बंदा अपनी कटिंग प्रेप पर है और दूसरा बंदा सिर्फ अपनी फिजिक को मेंटेन करके चल रहा है। तो आप लोग भी बताइए कि आखिरकार कैसे एक अच्छा कंपैरिजन हो सकता है। इसके बाद गाइस अपनी जो नेक्स्ट अपडेट है ना वो आ रही है Big Ramy की तरफ से, जिन्होंने कि रिसेंटली पूरे के पूरे बॉडी बिल्डिंग वर्ल्ड को एक बहुत ही शॉकिंग सरप्राइज दे दिया है। क्योंकि दोस्तों कल रात को Big Ramy अपनी बैक का ये वाला जो करंट अपडेट है वो हम लोगों के साथ में शेयर करते हैं और यकीन मानिए दोस्तों Big Ramy के इस वाले अपडेट को देखने के बाद में ये वाली जो पिक्चर है ना वो सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ही ज्यादा ट्रेंड होने लगी और सभी लोगों के अंदर एक बार फिर से रैमी को लेकर बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव वाइब्स आई। इसके अलावा दोस्तों मैं ना आप लोगों को Big Ramy के कुछ पुराने कंपैरिजन दिखाना चाहूंगा इस वाले रिसेंट अपडेट के साथ में। सबसे पहले आप लोग देखिए Big Ramy का 2022 वाला अपडेट।
जिसके कंपैरिजन में हम लोग इनके रीसेंट अपडेट को देखें तो आपको यहाँ नजर आएगा more size, more wideness, more conditioning and last more symmetrical proportion. इसके अलावा दोस्तों मेरे पास में ना रेमी का 2023 Arnold classic वाला भी जो एक कंपैरिजन है ना वो भी अवेलेबल है, जिसको अगर आप लोग देखें तो सेम वही सारी चीज़ें आपको नजर आएंगी जो कि 2022 वाले अपडेट के साथ में कंपैरिजन करने पर नजर आई थी। एंड गाइस that's mean कि अब रेमी अपनी फिजिक के ऊपर बहुत ही ज़्यादा इंप्रूवमेंट कर चुके हैं। आप लोग भी देखिए दोस्तों एकदम कोबरा बैक इनकी निकल कर आ चुकी है, जो कि बॉडी बिल्डिंग वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा डेंजरस मानी जाती है। और आज के टाइम पर तो दोस्तों ये वाली चीज़ हमको ओपन बॉडी बिल्डिंग के बहुत ही कम कॉम्पिटिटर्स की बैक में नजर आती है। बट अब फाइनली दोस्तों अपने two time mister Olympia champion big Ramy इस वाली चीज़ को अपनी बैक के ऊपर ऐड कर चुके हैं काफ़ी सारी इंप्रूवमेंट्स के बाद में। और हाँ दोस्तों शायद से आप लोगों को याद होगा कि Big Ramy की फ्रंट बॉडी का ये वाला जो अपडेट है ना वो एक या दो दिन पहले आउट हुआ था, जिसको देखने के बाद में ना सभी लोगों ने ये बोला कि बेशक इस वाले अपडेट के अंदर रेमी हमको थोड़े बहुत इंप्रूव नजर आ रहे हैं, बट जब तक ये अपनी बैक को भी नहीं दिखा देते तो तब तक ये सारी चीज़ें एकदम से क्लियर नहीं हो सकती कि वाकई में रेमी ने अपनी फिजिक को बहुत ही ज़्यादा इंप्रूव कर लिया है। बट अब फाइनली दोस्तों Big Ramy ने सारे लोगों को एक बहुत ही तगड़ा रिप्लाई देते हुए अपनी बैक का एक बहुत ही डेंजरस फिजिक अपडेट आउट कर दिया है, जो कि यकीनन काबिल तारीफ की बात है। और सच में दोस्तों अगर मैं कहूँ तो मेरे दिल से ना अंदर से ऐसी आवाज़ आ रही है कि Big Ramy कंफर्मली एक बार फिर से अपना कमबैक करने वाले हैं मिस्टर ओलंपिया के अंदर। लेकिन क्या ऐसा पॉसिबल है दोस्तों कि क्या वाकई में इस खतरनाक फिजिक अपडेट के दम पर रेमी जीत पाएंगे 2024 ओलंपिया को? इसके बारे में आपके क्या ओपिनियंस हैं, आप लोग मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसके अलावा दोस्तों जो दूसरी पॉसिबिलिटी है कि क्या वाकई में रेमी एक सरप्राइज एंट्री कर सकते हैं Arnold classic के अंदर, इसके बारे में भी आपके जो ओपिनियंस हैं जल्दी से आप लोग मेरे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट मैं आप लोगों के लिए Mukesh guru ji को लेकर एक बहुत ही जो तगड़ी टिप्स है वो लेकर आया हूँ, क्योंकि दोस्तों जब मैं भी जिम जाता हूँ ना तो मैं ये नोटिस करता हूँ कि काफ़ी सारे लोग डेडलिफ्ट को ना काफ़ी रॉन्ग वे में करते हैं। तो आप लोग भी दोस्तों थोड़ी सी एक्स्ट्रा नॉलेज बढ़ाने के लिए ना इस वाली वीडियो को वॉच कर सकते हैं।
दोस्तों ये वाली डेडलिफ्ट गलत है और ये जो सेकंड वाली दिखाई है ये भी गलत है, ये थर्ड वाली दिखाई ये भी गलत है। देखो डेडलिफ्ट गलत है लेकिन डेडलिफ्ट करना कभी भी गलत नहीं होता, आप सही पोस्चर में करेंगे तो। इनमें गलतियां क्या है? पहली डेडलिफ्ट में जब आप बार के नजदीक आए बिना ही आपने वेट उठाना शुरू कर दिया, बार के और आपके पैरों के बीच में बहुत ज्यादा गैप है, ये आपकी लोअर बैक को हर्ट कर सकता है। सेकंड वाली जो डेडलिफ्ट है इसमें आप नजदीक तो आ गए लेकिन आपकी अपर बॉडी अभी भी फ्लोर के पैरेलल है, इस पोस्चर में वेट उठाना आपके लिए टफ हो जाएगा और ये भी आपकी लोअर बैक पे ज्यादा लोड डालेगा, कंफर्टेबल स्टेज नहीं है। थर्ड वाली डेडलिफ्ट में आप नजदीक भी आ गए, आपने अपने पोस्चर को भी करेक्ट किया, लेकिन जैसे आप वेट उठाने के लिए आप बार पे जोर लगाया, आपने पहले हिप उठा दी और बाद में आपने वेट उठाना शुरू किया, यानी वही पैरेलल वाली पोजीशन में फिर आ गए, तो पोस्चर बनाने का फायदा नहीं मिला आपको। देखो सही तरीका यह है कि आप बार के नजदीक आए, पैरों के और आपकी बार के बीच में ना एक या दो सेंटीमीटर का गैप रहेगा और यहाँ से आपने नी को बेंड करना है, हिप डाउन करने हैं, चेस्ट को अप करना है, अपनी लेट्स को एंगेज करना है और फिर ये जो पोस्चर बनाया है ना, ये जो आप इसमें देख रहे हैं, इसी पोस्चर में बिना इसको ब्रेक किए आपने बार पे जोर लगा के फिर बार को लिफ्ट करना है, चेस्ट डाउन नहीं होने देना, यही है। अगर जिस लोड पे आप इस पोस्चर को मेंटेन नहीं कर पाते वो लोड आपके लिए ज्यादा हो गया है। पहले उससे कम लोड पे आप रेपिटेशन लगाएं, वो रेपिटेशन करते करते आप हैवी लोड पे जाएंगे, धीरे धीरे ग्रेजुअली बढ़ेंगे। अगर आप सही पोस्चर में डेडलिफ्ट लगाएंगे तो बिल्कुल गलत नहीं है। डे टू डे लाइफ में डेडलिफ्ट करने से जो स्ट्रेंथ आपकी लोअर बैक में आती है वो हर काम में आपको हेल्प करता है, आपको इंजरी होने से बचाता है। सिर्फ जिम के अंदर नहीं, जिम के बाहर भी जब भी आप कोई काम करते हैं, वेट उठाते हैं, कुछ वेट इधर उधर सरकाते हैं, आप लाइफ के हर फेज में काम आता है, आपकी लोअर बैक स्ट्रॉन्ग होगी तो। और हाँ, डेडलिफ्ट करने के बाद हाइपर एक्सटेंशन जरूर लगाएं, बार बार बोलता हूँ, लास्ट में हाइपर एक्सटेंशन आपने जरूर लगाना है। तो ये छोटी सी टिप्स है, इसे ध्यान देंगे आप तो आपकी डेडलिफ्ट इंप्रूव कर जाएगी। Thank you.
इसके अलावा गाइस जो हमारी नेक्स्ट अपडेट है ना वो आ रही है Samson dauda की तरफ से। मैं आपको बता दूं कि लगभग दो दिन पहले Samson dauda इस वाली वीडियो को शेयर करते हैं, first time posing since the hamstring injury two days ago. यानी कि गाइस यहाँ पर Samson dauda ये बताना चाहते हैं कि इनको लगभग दो दिन पहले एक हैमस्ट्रिंग इंजरी हो चुकी है। हालांकि दोस्तों अगर हम लोग देखें इनकी करंट वाली इसी बैक वीडियो को तो भाई मेरे अकॉर्डिंग तो फिलहाल ये बताना काफी ज्यादा मुश्किल होगा कि आखिरकार Samson dauda के कौन सी लेग्स में, आई मीन कौन सी साइड की हैमस्ट्रिंग में इंजरी हुई है, क्योंकि भाई सब कुछ एकदम परफेक्ट हमको नजर आ रहा है और काफी हद तक दोनों ही जो हैमस्ट्रिंग है वो हमको देखने में आपस में सेम लगती है, जो कि इस बात का एक बहुत ही बड़ा साइन है कि दोस्तों बेशक Samson को यहाँ पर एक हैमस्ट्रिंग इंजरी हुई होगी बट उसका जो लेवल है वो बहुत ही ज़्यादा माइनर होगा, क्योंकि Samson dauda की Arnold classic वाली प्रेप को कोई ज़्यादा इफेक्ट नहीं करेगी। बाकी गाइस अगर इसी तरह Samson dauda से रिलेटेड कोई भी और अपडेट हमारे पास में अवेलेबल होती है ना तो मैं ये ट्राई करूंगा कि मैं उसको सबसे पहले शेयर करूँ आप लोगों के साथ में, ताकि आप लोग चैनल के ऊपर अपना ऐसे ही सपोर्ट बनाए रखें। के बाद गाइस अपनी जो नेक्स्ट अपडेट है वो आ रही है Nick Walker की तरफ से। And guys recently Nick Walker का जो करंट अपडेट है तो उसको देखने के बाद तो गाइस मैं श्योर हो चुका हूँ कि एक बार फिर से यानी कि लास्ट ईयर की तरह ही सेम इस बार भी Nick Walker हमको एकदम लास्ट मोमेंट पर ये अनाउंसमेंट करते हुए नजर आ सकते हैं कि भाई वो भी कम्पीट करेंगे Arnold classic 2024 में, क्योंकि भाई हर गुजरते दिन में हर नई अपडेट के साथ में Nick Walker की जो फिजिक है ना वो हमको भाई इंप्रूव नजर आती है। और तीन या चार दिन पहले तो दोस्तों रिसेंटली हमने ये भी देखा कि Nick Walker ने अपनी इंजरी के बाद में एक हाई इंटेंसिटी के साथ में जो अपनी लेग्स है उनका वर्कआउट भी किया, जो कि इतनी हार्ड इंटेंसिटी के साथ में लेग्स वर्कआउट करने का तो रीजन दोस्तों मुझे यही समझ आता है कि Nick Walker की जो लेग्स इंजरी है, आई मीन जो ओलंपिया से एक हफ्ते पहले इनकी जो हैमस्ट्रिंग है उसमें एक इंजरी हो गई थी, वो अब काफी हद तक रिकवर, आई मीन 99% रिकवर हो चुकी है। And maybe again last year की तरह एक बार फिर से Nick Walker हमको एकदम लास्ट मोमेंट पर ये अनाउंसमेंट करते हुए नजर आ सकते हैं कि वो भी भाई कंपीट करेंगे Arnold classic 2024 में। तो गाइस आज की इस वीडियो के अंदर तो इतना ही रखते हैं और ये छोटी सी वीडियो आपको वाकई में इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो आप लोग जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दें, और अगर आप लोग चैनल पर नए हो ना तो आप लोग जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी आप लोग प्रेस करें, जिससे कि हमारी नई और इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आप सभी तक पहुंच सके। Like and share, thanks for watching.